नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है Career Bit की इस फैमिली में। दोस्तों, बीएड सत्र 2019-20 में एडमिशन के लिए काउंसलिंग प्रोसेस में अहम बदलाव किया गया है। अब आपको सीट लॉक करने के लिए एक मोटी रकम चुकानी पड़ेगी। दोस्तों, क्या है पूरा मामला? यदि आप भी बीएड सत्र 2019-20 में एडमिशन लेने के इच्छुक हैं तो इस वीडियो के किसी भी पार्ट को बिना स्किप किए हुए बने रहें Career Bit के इस चैनल पर। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को याद दिला दूं कि यदि आप Career Bit के इस चैनल पर नए हैं तो कृपया इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी किसी नए अपडेट के लिए मैं वीडियो बनाऊं तो उसका नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। और अगर आपने इसे पहले से सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, सत्र 2018-19 में बीएड में एडमिशन लेने के लिए एक सीट जब आपको काउंसलिंग के थ्रू अलॉट हो जाती है किसी भी पर्टिकुलर कॉलेज में, तो आपको उस सीट को लॉक करने के लिए पाँच हज़ार रुपये पे करने होते थे। दोस्तों, पिछले सत्र में पाँच हज़ार पे करने के बाद से, सीट लॉक करने के बाद से बहुत से अभ्यर्थियों ने उस सीट को छोड़ दिया था और इसी के वजह से लगभग चौवन हज़ार सीटें सत्र 2018-19 में रिक्त रह गई थीं। दोस्तों, इन्हीं सब खामियों को दूर करते हुए बीएड सत्र 2019-20 में एक सीट लॉक करने के लिए आपको पूरे एक वर्ष के बीएड का फ़ी सबमिट करना होगा। मीन्स दोस्तों, जब आपने अपना काउंसलिंग करा लिया, उसके बाद से कोई भी पर्टिकुलर कॉलेज में आपको सीट अलॉट हो चुका है तो आपको एक नियत समय दिया जाएगा। उस नियत समय के बीच में आपको अपने एक वर्ष का पूरा फ़ी सबमिट करना होगा और अगर आप असफल हो जाते हैं फ़ीस सबमिट करते हुए तो फिर आपका वो सीट लॉक नहीं माना जाएगा और उस सीट पर दूसरे अभ्यर्थियों को फिर से मौका दिया जाएगा कि वह उस पर काउंसलिंग करा सके। दोस्तों, इसी के संदर्भ में पेपर में एक आर्टिकल निकली हुई थी, यदि आप इसे पूरा पढ़ना चाहते हैं तो इस वीडियो को पॉज करते हुए पढ़ सकते हैं। दोस्तों, बीएड सत्र 2019-20 में एडमिशन से रिलेटेड बहुत से महत्वपूर्ण वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं आप लोग को ये अपडेट पसंद आई होगी। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के इस चैनल के साथ। धन्यवाद।